मैं आपके सामने कौन न्यू वडियो लेकर आ चुका हूँ आज इस पैसिकल का मैं रिव्यू करने वाला हूँ वो ट्रेक की FX2 है डिस्क 2021 मॉडल्स तो ज्यादा टाइम नहीं लेते हुए चले वेडियो को स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस् है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताइंक्यों सो मज़ और तो गाइस यह रही ट्रेक की FX2 डिस्क 2021 मॉडल्स जैसा कि आप देख सकते हैं कलर कॉम्बिनेशन की बात करेंगे तो कलर आपको ब्लैक एंड रेड मिलेगा ओके एंड अगर हम बात करें इसकी इसमें तो फोर्क लगे हुए है यह ऐलॉईका है FX1 में आपको इसमें एलॉईका लगा हुए अगर हम विल्स की बात करें तो डबल बॉल ऐलॉईका विल्स मिलेगा वह भी बान्ट्रेजर का है जो spokes की बात करें तो 32 holes है यानि 32 spokes इसमें लगे हुए हैं और एक spokes इसकी है 14 grams की जो stainless steel है और हम बात करें इसमें तो front आपको quick release दिया हुए है easily wheel को remove कर सकते हैं and rear दोनों wheel आपको quick release दिया हुए है and अगर हम बात करेंगे इसमें front derailer की तो शिमानों आपको torny का front derailer मिलेगा rear derailer की बात करें तो शिमानों asera का आपको rear derailer मिलेगा अब इसके बात करते हैं cassette के उपर तो सबसे जो बड़ी वाली है यह वाली यह 32 तित की है 32 and सबसे छोटी वाली तित है इसकी यह 11 तित की है अगर हम front इसके आप chain wheel set की बात करें तो सबसे छोटी वाली जो तित है यह वाली सबसे छोटी वाली वह आपको मिलेगी 28 तित की जो जो बीच वाली है वो 38 तित की है सबसे जो बड़ी वाली है है वाटम इसके आपको सिल्ट काट्रेज बेरिंग वाली हैं और बेडल की बात करें तो वेलगों का पेडल्स लगा हुआ है इसमें और इसमें केबलिंग की बात करें तो आपको internal केबलिंग मिलेगा, shift की बात करें आपको,esesμαन का shift मिलेगा आपको, इसमें gear combination की बात करें तो आपको 8 x 3 का combination है, 24 speed की है cycles है, handlebar बात करें तो alloy का handlebar है, fX1 में आपको steel के handlebar मिल रहे होंगे, जैसा कि आप मेरा review सेख कर लीजेगा, और stem की की बात करें तो इसमें आपको bond razor का alloy का stay मिल रहा है और breaking system की बात करें तो टेक्ट्रो का hydraulic disc brake है इसमें ओके ग्रीप काफी अच्छे होते हैं इसके bond razor के grips हो लगे हुए हैं सेडल्स की बात करें तो सेडल्स भी आपको bond razor का seat post मिलेगा इसमें सेडल्स and seat post आपको alloy का वो भी bond razor का मिलेगा ओके और हब की बात करें तो front and rear hub इसके alloy के लगे हुए हैं तो overall bicycles काफी अच्छे हैं थैंक्यू सू मच गाइज